Team इंडिया को जून में T20 World Cup 2024 खेलना है। आईसीसी का ये टूर्नामेंट एक जून से अमेरिका और वेस्टइंडीज की मेजबानी में खेला जाना है। इस टूर्नामेंट के लिए भारत समेत सभी टीमें अपनी अपनी तैयारियां कर रही हैं। इसी बीच T20 के मेगा इवेंट से पहले एक प्रतिभाशाली भारतीय दिग्गज खिलाड़ी ने बड़ा कदम उठाया है। इस दिग्गज ने भारत छोड़कर दूसरे देश के लिए कोचिंग देने का फैसला किया है। खास बात यह है कि इस दिग्गज की कोचिंग में Team इंडिया 2007 में T20 World Cup का खिताब जीत चुकी है। आइए आपको बताते हैं कौन है ये खिलाड़ी। दरअसल T20 World Cup 2024 से पहले जिस दिग्गज ने भारत छोड़कर दूसरे देश की कोचिंग का दामन थाम लिया है, वह कोई और नहीं बल्कि बाल लाल चंद राजपूत हैं। आपको बता दें कि पूर्व भारतीय खिलाड़ी लाल चंद को यूएई cricket Team का कोच बनाया गया है। उनका पहला कार्य ICC cricket world cup league two one day में होगा, जो संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित की जाएगी। इसके बाद यूएई अगले महीने तीन T20 मैचों के लिए स्कॉटलैंड की मेजबानी करेगा। आपको बता दें कि लाल चंद की कोचिंग में भारत ने पहली बार 2007 T20 World Cup का खिताब जीता था। इसके बाद मैन इन ब्लू दोबारा यह टूर्नामेंट नहीं जीत सका। लालचंद 2016-17 में Team इंडिया के अलावा अफगानिस्तान Team को भी कोचिंग दे चुके हैं। उनके कार्यकाल के दौरान अफगानिस्तान को इंटरनेशनल cricket परिषद द्वारा टेस्ट का दर्जा दिया गया था। जिम्बाब्वे पुरुष Team के साथ उनका अगला कार्यकाल 2018 से 2022 तक का था। राजपूत ने जिम्बाब्वे को आईसीसी पुरुष T20 World Cup के लिए क्वालिफाई कराने में मदद की। अब वह यूएई cricket को आगे ले जाने के लिए तैयार हैं। लालचंद राजपूत ने यूएई Team का मुख्य कोच बनने के लिए कहा कि मैं अमीरात cricket बोर्ड को इस रोमांचक भूमिका के लिए शुक्रगुजार कहता हूं। यूएई हाल के वर्षों में मजबूत एसोसिएट सदस्यों में से एक के रूप में उभर रहा है और खिलाड़ियों ने वनडे और T20 दोनों में ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है। प्रेजेंट बैच असाधारण रूप से एक्सपीरियंस्ड है और मैं उनके साथ काम करने के लिए cricket कौशल को और निखारने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। जानकारी के लिए आपको बता दें कि लालचंद राजपूत ने Team इंडिया के लिए दो टेस्ट मैच और चार वनडे मैच खेले हैं।